दोस्तों चैनल में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों दुनिया में जितनी भी फोन है हम सभी के मोबाइल में रहता है Google फोटो। दोस्तों ये जो Google फोटो app जो देख रहे हो ना, इस Google फोटो app के अंदर छुपा हुआ है तीन ऐसे मजेदार इंटरेस्टिंग खुफिया राज और खुफिया ट्रिक जो 99% लोगों को नहीं पता ना आपने जानने की कोशिश किया होगा कि Google फोटो के अंदर ऐसा भी हो सकता है, लेकिन 2022 में पता होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों ये जो Google फोटो देख रहे हैं ना, हम सभी मोबाइल का एक हिस्सा है और इस Google फोटो के अंदर वीडियो होता है, आपका प्राइवेसी फोटो होता है। लेकिन दोस्तों आप लोगों की कुछ ऐसे गलती होता है जो आपका फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट कोई और बंदा हैक करके देखता रहेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन दोस्तों इस ट्रिक की मदद से आप जो है ना किसी का भी पोल खोल सकते हैं। तो ये जो तीनों ट्रिक मैं आपको आज बताने वाला जो Google फोटो के अंदर छुपा हुआ है, 100% बिल्कुल चौंक जाएंगे और कुछ ऐसे ट्रिक है जो पोल खोल सकते हैं। तो आज का जो वीडियो ना काफी इंटरेस्टिंग, बहुत ही कमाल का है, तो वीडियो को पूरा देखना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम sitare और आप देख रहे हो hoga toga YouTube channel. दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा लाइक करके, जो बिल्कुल फ्री होता है लाइक करना कोई पैसा नहीं लगता, लाइक जरूर कीजिएगा। ये जो लाल वाला बटन देके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल पे क्लिक ऑल पे सेट कर दीजिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और दोस्तों ये जो कमेंट देख रहे ना, यहाँ पे आपको ट्रिक लिखना होगा, ठीक है। तो बस ये छोटी सी काम करने के बाद दोस्तों मैं आपको Google फोटो की सबसे पहला खतरनाक खुफिया ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो काफी जबरदस्त ट्रिक है। जी हाँ, जो Google फोटो के अंदर छुपा हुआ है, इस ट्रिक से फायदा क्या उठा सकते हैं जो बिल्कुल चौंकने वाले हो। दोस्तों ये पहला ट्रिक से ये है कि अगर आप कहीं घूमने जा रहे हो, सफर में जा रहे हो, बाइक पे घूम रहे हो और कोई चीज अच्छा लगता है ना तो आप हाथ से वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं। लेकिन आप बाइक पे वीडियो रिकॉर्ड करोगे ना तो आपका जो हाथ में मोबाइल है ना तो काफी ज्यादा शेक हो जाता है, जो भी अच्छा वीडियो आने लगता है ना वो काफी बेकार हो जाता है, काफी ज्यादा वीडियो जो ना है शेक होने लगता है, हिलने लगता है, अच्छा नहीं लगता वीडियो। लेकिन आप इस Google फोटो की मदद से जो ना गिम्बल की तरह बिल्कुल स्मूथ बना सकते हो वीडियो को। जो भी ज्यादा शेकिंग होगा ना, हाथ से वीडियो शूट किए होंगे ना, वो आप गिम्बल की तरह जो ना वीडियो को काफी ज्यादा स्मूथ कर सकते हो। कैसे मैं आपको बता देता हूं। Google फोटो को ओपन करना, ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक वीडियो जो काफी ज्यादा यहाँ पे शेक हो रहा है, जैसे कि आप देखें इतना ज्यादा हिल रहा है। तो मैं क्या करूंगा, इस वीडियो को जो ना बिल्कुल गिम्बल की तरह स्मूथ करने वाला हूं। तो यहाँ पे एक बार टाइप करेंगे, एडिट पे क्लिक करना होगा। तो एडिट पे जैसे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आपको जो माइक देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं ना आपको स्पीकर के बाजू में एक स्कोर होगा, यहाँ पे आपको स्टेबलाइजर पे क्लिक करना होगा। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो का जो भी शेकिंग होना बिल्कुल खत्म हो जाएगा, जैसे लगेगा कि आपने गिम्बल से आपने शूटिंग किया। तो जितना ज्यादा मिनट का वीडियो होगा उतना समय लग सकता है उसको स्टेबल करने के लिए। तो पूरा यहाँ पे स्टेबल हो जाएगा। स्टेबल होने के बाद सेव कॉपी पे क्लिक कर देना और जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये वीडियो जो ना यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद मैं आपको आफ्टर और बिफोर में आपको बता देता हूं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अभी मैंने सेव किया उसका वीडियो देख सकते कितना ज्यादा स्टेबल यहाँ पे देखने को मिला, जैसे कि आप देख रहे हैं। और पहले का जो वीडियो है जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे देख रहे हैं कितना ज्यादा हिल रहा है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि पहले का वीडियो और अभी का वीडियो कितना भी डिफरेंट आपको देखने को मिल जाएगा। ये था पहला धमाकेदार ट्रिक जो आप लोग को पता होना चाहिए। दूसरा ट्रिक के बारे में बताऊंगा दोस्तों। ये जो दूसरा ट्रिक है ना बिल्कुल गजब का ट्रिक है, जो आप में से काफी लोगों को ये ट्रिक के बारे में नहीं पता होगा, लेकिन पता होना चाहिए, क्योंकि अक्सर आपने मुझे कॉमेंट करके पूछ रहे थे कि भाई मेरे मोबाइल के अंदर जो फोटो गैलरी वाला ऐप यूज करता हूं उस ऐप से जो ना मेरा फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट जो ना डिलीट हो चुका है, तो कोई ऐसा तरीका बताओ जो मैं फोटो को रिकवर कर सकता हूं। तो वो तरीका मैं आपको बता देता जो आप लोग को नहीं पता है। जैसे Google फोटो को मैं ओपन किया, ओपन करने के बाद लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं मैं ये फोटो को मैंने डिलीट किया। जानबूझ के डिलीट कर सकते हैं आप या अनजाने में डिलीट हो जाता है। तो इस डिलीट फोटो को कैसे रिकवर कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप अंडू भी कर सकते हैं, यानी कि जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे इस वीडियो को मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और जैसे डिलीट करेंगे ना तो अंडू करोगे ना तो यहाँ पे वापस से आ जाएगा। लेकिन अगर आपने अंडू नहीं किया, आप उस फोटो को रिकवर करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हैं, तो लाइब्रेरी के अंदर आएंगे ना तो यहाँ पे ट्रस्ट होगा, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद जो भी फोटो आपने डिलीट किया ना यहाँ पे आपको 60 दिन यानी कि 2 महीने के अंदर जो ना आप इस फोटो को डिलीट कर सकते हैं, नहीं तो 60 दिन के बाद जो ना ऑटोमेटिक कोई भी वीडियो यहाँ पे डिलीट हो जाएगा, वो भी परमानेंट है। अगर आप परमानेंट वाला फोटो डिलीट किया हुआ फोटो को आप रिकवर करना चाहते हो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वीडियो को जाकर जरूर देख लेना क्योंकि मैंने वीडियो बना दिया ऑलरेडी, जरूर देखना, ठीक है। तो आपको जो है इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जो देख रहे हैं रिस्टोर, रिस्टोर पे क्लिक करोगे ना यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपके वापस से ये फोटो रिस्टोर हो जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं फोटो गैलरी के अंदर सारा का सारा फोटो यहाँ पे आ चुका, ठीक है। तो इस तरीके से डिलीट फोटो को आप रिकवर कर सकते हो, जो काफी जबरदस्त ट्रिक है। बात करेंगे यहाँ पे तीसरा नंबर का ट्रिक के बारे में। तीसरा नंबर का ट्रिक है जो आप किसी का भी पोल खोल सकते हैं। पोल खोलने का मतलब मैं आपको समझा देता हूं दोस्तों। आपके मोबाइल के अंदर जो Google फोटो app है, जो हम सभी के फोन होता है, इस Google फोटो के अंदर जो ना काफी सारा फोटो होता है, वीडियो होता है, डॉक्यूमेंट होता है और कुछ ऐसे फोटो जो प्राइवेसी होता है जो आप किसी को नहीं दिखाना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों आजकल कोई ऐसा होशियार बंदा होता है ना, ईमेल आईडी से आपका मोबाइल ले लेता है, ईमेल आईडी डाल करके आपका फोटो को एक्सेस कर सकता है, जो Google का फीचर है, लेकिन गलत इस्तेमाल लोग करते हैं। लेकिन मैं ऐसा नहीं करने वाला, मैं बताने वाला प्राइवेसी को कैसे आप सेव कर सकते हो, जो भी बंदा आपका फोटो को हैक किया होगा ना उसका कैसे पोल खोल सकते हैं, इससे बच कैसे सकते हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों आपको Google फोटो के अंदर जाना होगा और जैसे जाने के बाद दोस्तों ये जो प्रोफाइल है इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको फोटो सेटिंग के अंदर जाना होगा। जाने के बाद दोस्तों नीचे जाएंगे ना, यहाँ पे पार्टनर शेयरिंग आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे ईमेल आईडी बता रहा है। तो ईमेल आईडी यहाँ पे बता रहा है, तो इसका मतलब कि कोई और बंदा जो ना आपका मोबाइल ले करके आपका फोटो को एक्सेस कर रहा, आपका पूरा का पूरा एक्सेस गैलरी का करके फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट देख रहा, आपको पता भी नहीं चला कुछ गलती की वजह से, क्योंकि मोबाइल दे देते और वो बंदा होशियार होता है डाल उल करके आपका मोबाइल का फोटो देख लेता है। लेकिन आपको क्या करना है, इससे बचने के लिए आपको इस पर क्लिक करना, यहाँ पे रिमूव पार्टनर होगा, जैसे कि आप देख रहे हैं रिमूव पार्टनर, इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे रिमूव कर देना होगा। तो जैसे रिमूव करेंगे ना तो आप बिल्कुल सेफ हो सकते हैं। आप जब भी किसी को मोबाइल देना तो इस बात का ध्यान देना होगा कि आपको प्रोफाइल जाकर के फोटो सेटिंग में जाकर के यहाँ पे आपको पार्टनर शेयरिंग में क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आपको गेट स्टार्ट बता रहा है ना, तो इसका मतलब कि आपका कोई भी हैक नहीं किया हुआ, आपका फोटो को एक्सेस नहीं किया, आप बिल्कुल सेफ हो, इससे आप बच सकते हो। तो इस बात का जरूर ध्यान देना होगा, जब भी मोबाइल को देती हो ना तो ये सब चेक करना काफी जरूरी है। अगर आप अपने व्हाट्सएप को प्राइवेसी करना चाहते हो, सिक्योर करना चाहते हैं, आपका व्हाट्सएप है क्या या नहीं, अगर आप पता करना चाहते हो, उस पर भी मैंने वीडियो बना दिया, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या आई बटन में जाकर के जरूर देख सकते हो, ठीक है। तो ये था प्राइवेसी को लेकर के जो मैंने आपको तीसरा नंबर का सेटिंग बता दिया, जो आप किसी का भी पोल खोल के रख सकते हो, क्योंकि जो भी बंदा ईमेल आईडी डालेगा ना उसका ईमेल आईडी पे नाम तो होगा ही, और बंदे को जो भी नाम जानते हो उसको तो पहचान लोगे और उसको डांट सकते हो कि भाई ऐसा क्यों किया, ठीक है। तो इस ट्रिक की मदद से आप इसका फायदा उठा सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो वीडियो ना काफी इंटरेस्टिंग, बहुत ही कमाल के लिए होगा। अगर आपको वीडियो चलिए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब करके बेल ऑल प्रेस कर देना। दोस्तों फिर मिलेंगे दोस्तों वीडियो में, अपने क्या लेके, take care and good bye.